अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे।
दोस्तों, एक कहावत के साथ अपनी बात शुरू करता हूं। सोच को बदलो, सितारे बदल जाएंगे। कहावत है, किसी मशहूर दर्शनार्थी ने बात कही होगी, मैं आपके सम्मुख रखना चाहता हूं। सोच को बदलो, सितारे बदल जाएंगे, नजर को बदलो, नजारे बदल जाएंगे। कश्तियां बदलने की आवश्यकता नहीं मेरे दोस्त। मैं कहना चाहता हूं Asclepius wellness के फाइटर से, कंपनियां बदलने की आवश्यकता नहीं है मेरे दोस्त, दिशाओं को बदलो तो किनारे बदल जाएंगे। साथियों, नाम BS BHANDARI, मूलतः उत्तराखंड का वासी हूं, हाल फिलहाल जयपुर में सेटल्ड हूं। 18 साल भारतीय सेना में रह करके देश सेवा की। नौकरी करते करते मुझे अपॉर्चुनिटी मिली। Network Marketing के प्रति मैं इतना नेगेटिव था, इतना नेगेटिव था, जितना कि आपके सामने आपको ये क्या दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई दे रहा है आपकी स्क्रीन पर? ये जो लिखा हुआ है 6, अंग्रेजी का 6, और मुझे दिखाई दे रहा है यहां से अंग्रेजी का 9। मुझे लगता था कि ऐसे जोड़ने वाला काम करके ये दो गोले बना करके भी कोई यहां से लाखों रुपए महीने कमा सकता है, करोड़ों रुपए महीने कमा सकता है। जब मुझे आर्मी में नौकरी करते हुए मुझे किसी ने यह समझाया तो मैं उसके पीछे जूता लेकर के भागा था और फौजी भाषा में उसका पुरजोर विरोध किया था, जो मैं यहां पर एक्सप्लेन नहीं कर सकता। वह व्यक्ति अपने अपलाइन के पास गया रोता हुआ, बोला सर या तो इस व्यक्ति को पॉजिटिव करो और नहीं तो मैं Network Marketing छोड़ दूंगा। और उसका अपलाइन मेरे पास आया, मैंने उसको भी भगा दिया कि बेवकूफ बनाने वाले धंधे हैं, टोपी पहनाने वाला काम है, ऐसे भी कोई करोड़पति बनता है क्या? लेकिन मेरे एक दोस्त ने बिना प्लान फोल्डर के, बिना प्रेजेंटेशन के, एक बंद कमरे में सर्दियों के समय हीटर पर हाथ सेकते हुए एक घंटा मुझे समझाया।
कि दोस्त तेरे पास सफल होने का रास्ता क्या है, तू सफल होना चाहता है? मैंने कहा बिल्कुल होना चाहता हूं। तेरे पास रास्ता क्या है? मैंने कहा कुछ भी नहीं, एक यही है आर्मी की नौकरी जहां पर मैं अपना टारगेट बना चुका हूं। अधिकतम सेवा होती है 28 साल और एक लास्ट प्रमोशन हो गया जो कि 1000 में एक का होता है, तो 32 साल। मैंने कहा 28 साल मेरा टारगेट है, 28 साल नौकरी करूंगा और रिटायरमेंट जाकर के फिर किसी सिक्योरिटी एजेंसी में सुपरवाइजर लग जाऊंगा। यही मेरा टारगेट है, मैं इसी पे फोकस्ड हूं और उसी के लिए समर्पित होकर के 100% नहीं 200% काम कर रहा था, अपना बेस्ट दे रहा था। पढ़ा लिखा सिर्फ 12वीं पास, 16.5 साल की उम्र में, तो दो ही मेरे पास नॉलेज थी, या तो किताब का था और या फिर फौज का था। Network Marketing या ये बाहर की दुनिया मेरे लिए ऐसे ही थी जैसे तालाब के मेंढक के लिए होती है। लेकिन पैसा जरूरी था, सफलता चाहत थी, बेसिक नीड्स पूरा करना था। जब उसके लिए अपॉर्चुनिटी आई तो सबसे पहले दोस्तों मैंने इस बिजनेस के प्रति अपना नजरिया बदला कि नहीं यार, हर चीज जो सामने से दिख रही है वो खराब नहीं हो सकती। न, खराब हो सकता है हमारा सोचने, हमारा नजरिया कि हम कैसे उसे सोचते हैं। तो सबसे पहले मैं खुद पॉजिटिव हुआ इस काम को लेकर के। इंसान किसी भी काम से नफरत क्यों करता ये मुझे समझ में आया। या हो सक, या होती है उसकी मानसिक परिकल्पना। जब इंसान किसी से, किसी चीज से मोहब्बत करता है तो उसे उसमें सिर्फ अच्छाइयां अच्छाइयां नजर आती हैं, और जब किसी से नफरत करता है तो उसमें कमियों के सिवा उसे कुछ नजर नहीं आता। तो मेरे लिए भी यह उसी लोमड़ी की तरह था जिसके लिए अंगूर खट्टे थे, तो मैं भी तब तक यही बुराई करता था। अगर मैं आपको नहीं समझा पा रहा हूं दोस्त इस मैसेज के जरिए, तो एक उदाहरण समझाना चाहूंगा कि इंसान किस प्रकार से सोचता है। मैं कैसे सोचता था। अगर चाय में मक्खी गिर जाए तो हम चाय फेंक देते हैं, और मां कसम अगर घी में मक्खी गिर जाए तो हम मक्खी फेंक देते हैं। Is it true और नॉट? तो ऐसी ही मेरी सोच थी, मैं भी उतना ही नेगेटिव था जितने नेगेटिव आज इस डायरेक्ट सेलिंग को लेकर के हमारा पूरा देश है। आज समझ में आता है कि यह तो हमारे लिए प्लस पॉइंट है, क्योंकि अगर सारे लोग पॉजिटिव हो गए तो फिर जोड़ेंगे किसको? अगर बाटा ने 150 साल पहले अगर यहां पर अपनी फैक्ट्री ना लगाई होती जब हमारे देश में चप्पल नहीं पहनते थे लोग, तो आज बाटा हिंदुस्तान से अरबों रुपए न कमा चुका हो, न कमा पाया होता। अगर कंप्यूटर इंडिया में ना आया होता उस समय पर, जब पूरा देश कंप्यूटर के खिलाफ था, तो उस समय पर आज कंप्यूटर इतना रोजगार नहीं दे पाया होता। अगर डायरेक्ट सेलिंग इस 2016 के बाद में जब से गाइडलाइन आई है, तब से जब अब एथिकल कंपनियों का वक्त है, अब वो चिंदी चोर कंपनियां जा चुकी हैं, अब वो मनी रोटेशन कंपनियां, अब वो आरओआई प्लान कंपनी के ऊपर गवर्नमेंट शिकंजा कसते जा रही है। अब वक्त है रेवोल्यूशन का, क्रांति का, तो जुड़ जाइए एक ऐसी क्रांतिकारी कंपनी के साथ में जिसका मैनेजमेंट विश्व की डायरेक्ट सेलिंग कंपनियों में नंबर वन, राइट और रॉन्ग, जिसके प्रोडक्ट पिछले 115 साल के आयुर्वेद के इतिहास में आज तक कोई ट्रेडिशनल कंपनी, डायरेक्ट सेलिंग की कंपनी ऐसे आयुर्वेदिक प्रोडक्ट न दे पाई जो आज Asclepius wellness ने जैसे रिजल्ट दिए हैं। ट्रू और नॉट? यस और नो? ऐसा पे आउट, ऐसा अनकंडीशनल इनकम प्लान आज के बाद में चाहे कॉपी बन जाए, लेकिन आज से पहले हिंदुस्तान में किसी के पास नहीं था। यस और नो? ऐसा एजुकेशन सिस्टम एफएसएस जो वर्ल्ड क्लास की एजुकेशन आपको डायरेक्ट सेलिंग की देता है। यस और नो? और ऐसे महागुरुओं का साथ अगर मिल जाए दोस्तों तो सफल हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए सबसे पहले खुद का attitude चेंज करना पड़ेगा, जैसे मैंने किया। अगर मैं कर सकता हूं और मैं अपना attitude चेंज करके अगर रॉयल डायमंड बन सकता हूं, तो यहां पर बैठा हुआ, इस हॉल में बैठा हुआ, उन एक हजार होटल्स में, उन वेन्यूज में बैठे हुए वो डेढ़ लाख लोग जो ऑनलाइन सुन रहे हैं, जो ऑफलाइन सुनेंगे, देखेंगे, आपका भी भविष्य बदल सकता है। और इसका प्रमाण है साथियों, इसका प्रमाण है, आज से दो साल पहले मेरे एक दोस्त ने, मेरे चाइल्डहुड फ्रेंड ने, मेरे स्कूल में पढ़ने वाले मेरे एक दोस्त ने मुझ पर विश्वास किया। दो साल पहले वो अभी ऑन टाइम सर्विस कर रहा है, ऑन जॉब है, और उसने अपनी वाइफ के सहयोग से, एक हाउस वाइफ के सहयोग से इस बिजनेस की शुरुआत की, अपनी वाइफ के सहयोग से। और आज दो साल के अंदर दोस्तों लैंड रोवर डिस्कवरी कार की चाबी आज सुबह उसके हाथों में गई है, मात्र दो साल के अंदर। वह मेरा दोस्त भी यही है, मैं उसे मंच में बुलाना चाहता हूं। वीरेंद्र चंद, जल्दी से फौजी, फौजी तरीके से दौड़ करके।
जोरदार तालियां। यह मेरा दोस्त जो मेरे स्कूल का फ्रेंड है, और आज मौका भी है, दस्तूर भी है, अगर आपका तालियों का साथ मिले तो मैं गुरुदेव को मंच पर आमंत्रित कर सकूं। यह चाबी उनके हाथों अगर मेरे भाई को अगर सुपुर्द हो जाए तो प्लीज जोरदार तालियां आपकी। खड़े होकर के, खड़े होकर के हमारे महागुरु जी के लिए जोरदार तालियां। दोस्तों मैं चाहता हूं कि सर ये चाबी आपके हाथों मेरे इस दोस्त को अगर मिल जाए तो इसका लिए, इसके लिए यह आशीर्वाद होगा। यह जिंदगी भर की कमाई इस गाड़ी से, इस गाड़ी से बड़ी आपके हाथों इसे चाबी मिल रही है, ये कमाई है आपकी। क्या इतनी तालियां हैं? Thank you, thank you. इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं और बस वही कहना चाहता हूं कि अपनी सोच को बदलना, अपने नजरिए को बदलना, अपने मेंटल स्टेटस को बदलना, आपको ये सब जैसे प्रियंका मैडम खूबसूरत दिखाई दे रही है आपको, ऐसे ही Asclepius wellness में आपको कोई कमी नजर आएगी ही नहीं। थैंक यू, जोरदार तालियां।